best laptop for office work के लिए in 2021 में अगर आप सर्चार कर रहे हैं कोई laptop एंड अगर आपको बीड़े 50,000 है आपके लिए मैं laptop बताऊंगा बात करते हैं सीधा number 4 बात करते हैं लेकिन number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाहते हूं भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए बैस्ट होने वाले अगर आपने आफ्लाइन काम करना है जाक लिए बहुत अग्डे होने वाले हैं प्लस अगर आपके ल बाल पर काम करना प्रोग्रामिंग करने या कोडिंग करने उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी हावी सॉफ्ट्वर भी यूज करना है आप इसली नॉर्मली कर सकोंगे तो बात करते हैं सीधा number 4 की number 4 की बात करें number 4 पर यार मैंने रखा है MI notebook horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हूं कि इनकी build quality प्लस इसका design वह बहुत जादा इसको suit करता है प्लस MI brand प्लस अगर आपका कोई काम ऐसा कि आपको keyboard पे ज़्यादा काम करना पड़ता है आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है MX350 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते i5 10th generation के साथ देखने को मिलगा तो specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है मैं आपको main specification बदा देता हूं थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई देखने को मिल जाता है तो यह मैंने आपको बता दिया है आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता तो आप इस चीज को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में को मानस मट आजाता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop जो है वह सही लगता है आप उसके और जा सकते हैं अगर आपको आपको नमबर 4 पर रखा आप यह आगे बात करते हैं नमबर 3 की नमबर 3 की बात करो नमबर 3 पर यार मैंने रखा इस पायर 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं अगर आपका प्रेड़ पचास अजार से कम है तो यह laptop आपको 45,000 के बटड में मिल जाता है 45,000 के बटड में आपको सपेसिफिकेशन पूरे लूट्ड मिल जाते हैं बहुत अगड़े सपेसिफिकेशन है मैं आपको बताते तो हम सीधी बात करते हैं हम सपेसिफिकेशन की तो यह डिस्पले की बातों को 40 निच 4 HD प्लज दिस्पले मिल जा दी जो की IPS panel display processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है expandable आप कर सकते हो पस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है SSD के benefit की अगर मैं बात करूँ तो भई SSD का benefit यह होता है अगर आप TADA अगरा जल्दी transfer करना जाते हो तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया जाए HDD के साथ HDD की speed बहुत बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो तो इसको यार आदा गंटा 40 मिन ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़ नहीं देखने को मिलेगी जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप data गारा ज्यादा transfer करते हो graphic card की बात करूं आपको नवीड है G4 MX350 देखने को मिलेगा उपने इसनों की बातों को विंटो 10 मिल जाते है बैंटरी लाइफ की बात करूं आपको 8 hours का बैंटरी लाइफ परवाइड कर देता है प्राइस की बातों को 45 अंचे लेके 51,000 के budget में एस इसर इसपार 5 यह specification के साथ देखने को मिल जाएगा तो यहर में आपको बता दिये इसर इसपार 5 के भी अगर मैं specification के according देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है बही आपको 45 अंचे budget से लेके 50,000 के budget तक यह laptop देखने को मिल जाते है तो बही अगर आपने office work के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ते हो अगर programming करने है coding करने है कोई heavy software यूज करना है video editing करना जाते हो या gaming करना जाते हो आप इस पे कर सकते हो आपको 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है जिसको आप upgrade कर जाते हो 16GB तक अगर आपने video editing करने है तो बही मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16GB RAM क जल जाना उसको upgrade कर लेना आपके लिए ही benefit होने वाला अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो comment section में comment कर सकते हूँ जा मैंने link वगारा description box में दिया हूँ है अभी आगे बात करते है number two की तो अभी बात करते है number two की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ number two and number one को दोनों को म मैं बात करूँ Acer Nitro 5 की सबसे पहले मैं आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ भी अगर आपको office work के लिए चाहिए अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है बट अगर आपको gaming design चाहिए अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता है आपको specification loaded चाहिए कि अगर आपने कोई heavy software यूज करना है gaming करना है वीडियो acting करना है आपके लिए best होने वाला इस तर इस तर नीट्रोफाइब पहले मैं कल तो बोली लगा था आपके लिए best हो सकता है इस से नीट्रोफाइब आप जा सकते हो इस से नीट्रोफाइब के और वो बहुत 16.6 full HD plus display मिल जाती जो की 16 refresh rate के साथ आती तो 16 refresh rate यार average display होती है इतना तग्राय भी नहीं कह सकता है इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है इस चीज़ को आप द्यान में रखना पर सैसर की बातों को i5 9th generation के साथ मिलता है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाती है अपर ग्रेट अब कर सकतो 32GB दक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता है उप्रेट इस तो की बात करते हैं इस तर नीटर फार की तो डिस्पले की बातों को 50.6 फ्लेट प्लस IPS पैनल डिस्पले मिल जाती है जो की 16 refresh rate के साथ आती है आप पर सा आसर की बात करूँ इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिल जाती है उप्रेट की बातों को विंडो टैम मिल जाती है बैंटरी की बात करूँ आपको 6 hours का बैंटरी बैक पर वाइड कर देता है प्राइस की बात करूँ आपको 57,000 के बज़र में इस से नीट्रो फार देखने क तो मिल जाएगा तो यहर में आपको दोनों ही लैपटाप के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको लैपटाप बता है उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है तो यहर अगर आप एक्स्टा पी कर सकते हो तो आप एक्स्टा थोड़ा सा भी पी कर सकते हो त इस प्राइज रेंज में एसर बहुत तगड़ा भी अगर आपका प्राइज में एसर लैपटाप बहुत जादा तगड़े है तो यहर अभी मैंने आपको टॉफ फूर लैपटाप बता दिया जो कि आपके लिए पौफट डील हो जकता है अगर आप कोई भी हैवी साफ्ट पर के लिए चाहिए प्रोग्रामिंग करना या जागर आपने अजर क्रेटर काम करना जा कोई भी लॉड़ड़ फाइल पर काम करना आप सभी के लिए जो मैंने आपको लैटाप बताए वह बहुत अगड़े होने वाले तो यार अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है खत कम अगर आपको विडियो को लाइक करते ना जैसे ने फविडियो को साथ तेंक यू